वेल्कम बैक तु जागो लघॉर जिनाव आप सबको जिनों अभी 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 ट्यूम किया टीविन सबको जशने अजादी बहुत-बहुत मुबारिक हो अभी हमारे साथ जिनमाने हमें जोइन किया उनका में तारूफ करवाती चलू हमारे साथ मौजूज होंगे हमें कमिशन का चार संबाला और इस जन्ग में पार्टी सिक्रीट भी गया हम वेल्कम करेंगे और आज हम इनसे आजादी के हवाले से डिसकाशन करेंगे वेल्कम वीडिये ब्रगेडिये साथ कैसे हैं हम थाइंक्यू सो मस्पर कामिंग बहुत शुक्रिया आज सबसे पहले अपने फ्राइब मनसुदी से घ्रसत बरसते हैं अपने दिफा के अन्जाम नहीं करते और आश इस शर्त में पढ़ जाते हैं तो फिर वो कौम में जो है महर वो गुलाम बन जाती है उस गुलामी के चंगल से निकलने के लिए बे इंतहार मेंद करनी करते हैं तो हमारी काउ हमने भी बेहसियत उस वह तो पाकिस्तानी नहीं थे लेकं बेहसियत मुसल्मान उस तहरीक में पुर जोश इसा लिया और हजारों जानों का नुकसान भी हुआ पुर्बानी भी उन्होंने और एक जो जहत मकर्र की उसके लिए मौयन की वो तो सोच थी अल्लामा इकबाल की और उस सोच को अपना लिये काइद आजम ने जब उन्होंने अपना लिया तो वो उन्होंने कहा कि मैं अल्लामा इकबाल का एक सिपाही हूँ और अल्लामा इकबाल ने खुद भी कहा कि मेरी हैसियत जो है वो तो तबला बजाने वाली की है जो मैफिल को जोश में ला रहा ह और कायदी आजम ने कहा एक मोका पर कि अगर मुझे पाकिस्तान और अलामा इकबाल में चोईस दिया जाए तो मैं अलामा इकबाल कुछ हूँगा क्योंकि अलामा अक्बाल अगर हुए तो पाकिस्तान बन सकता है लेकर अलामा अक्बाल ना हुए तो पाकिस्तान नहीं बन सकता है। ये उनके सोच की आहिमियत थी। वो खुत्बा आलाबाद 1930 वाला और उसके बाद जो पेशर्फ हुई एक जद्व जहद के लिए राह मुतायन होगी। जब उस राह मुतायन होगी तो उसके ओपर काइद आजम जैसा लीडर मिला। जिनकी अंग्रेजी की तक्रीर लोग सुनते थे और तालियां बजाते थे बगार समझे हुए। मैंने मेरी मैं उन खुशकिसमत लोगों में से हूँ जिनें बच्पन की जाद दास्तें जो हैं वो जहन पे अभी भी मुर्त्ब हैं नक्ष है। आप यह जिनें खुशकित लोगों मैं और शुश्चियत का इंपक्ट जे था कि मैं ने पाइंचाल की उमर में शेरवानी से लवाई उई थी और सार पे जिना कैप पहन के में शीशे के सामने खड़ा होता था मतलब इंफ्लूएंशल दी और मैं वालदेयन के उपर इस्तर अच्टों खड़े रहें के सुनते थे और एक लफ जाने बगार उनको पता था कि यह शक्त जो कुछ कह रहें वो दुस्त कह रहें यह यह कॉन्वडेंस है वामी इतमाद है कि अंग्रेजी के तक्रीर है लोगों को समझ नहीं आ रहीं लेकर उसका एक एक दिल जो है लेक ल हमारे अंदर वो लीडर्शिप जो स्केल्स हैं वो उस तरह से डिवेलिपने हैं जितने सेल्फ ले स्काइब आजम थे और जिस तरह से एक जद्व जहत एक स्ट्रगल थी वो चीजे हम आज कल के दौर में बिश्क हम आजाद हैं और एक आजादी बिसी नेमत से हम मुस्तफ को करते हैं कि अल्ला करें कि यह क्यादत भी माजूस ना करें वो जो एक खांदानी और वरास्ती सियासत चल पड़ी थी अल्ला करें कि हम उसमें से निकल आएं और अवाम के इतमाद को धोका ना पहुंचाए धोका ना दे यह जो लीडर्शिप अभी लोगों ने चुनी है तो मेरे ख्याल में फिर इमकान है कि हम दुरस्त रस्ते पर चल पड़ें तो दुरस्त रस्ते पर चल पड़ें तो क्या कहते हैं वेल बिगान इस हाफ डन जो आपने सही रस्ता पकड़ लिया अब्तदा अची कर ली तो हम तो वफ्कु करते हैं कि उसकी इंतहा भी अच्छ बनती है। काइद आजम ने अपनी जाती कोशच और महनत से वो कमाई थी। कुछ इस्लामिया कालज लाहूर को दे दी। कुछ यहां पे बिल्ली में वो उसके उपर भारती हकूमत का कब्जा है। वो काइद आजम की रहाइशगा थी। और उसमें कुछ देर हमारा सफारस्ताना भी रहा लेकन बाद में भारत ने वो हमसे छीन लिया। इसी तरह और जाइदादें भी उनकी जगा जगा बिखरी पड़ी है। लाहूर में जो कौर कुमांडर साब का गार है। यह भी काइद आजम का जाती मिल्कियत थी। लेकन य बाद में बेश दी गई। जब बेशने का प्रोग्रम बना काइद आजम की वफास के बाद तो आर्मी ने इसको खरीज लिया। वो उस लिहाद से महफूज हो गई। कम अच्छे हाथों में है, महफूज है, मिंटेन हो रही है। लेकन है थी वो काइद आजम की तो उन्होंने अपनी मिल्कियत वो कौम को वक्फ कर ली। यहां हमारा इसाब है कि हमने जो पिछले 30-40 साल में किया है कि कौम का पैशा अपनी जाइदादें बनाने के लिए इस्तमाल किया है। कौम को लूटा है और अपने जाती जो असास हैं उनको बढ़ाया है। अच् अच्छी भी जो एक आइडेंटिटी थी या उनका जो एक परसॉना था वो डिफरेंट ही था आजकल की लीडर्स को लेखा जाए। और बेशक वो उनके लिए एक बड़ा सपोर्ट पिलर भी रहे जो काईदे आजम को जितनी भी स्ट्रगल रही जितनी भी कोशिश है रही इसमें उनके साथ साथ जो इड़िद उनके लोग रहे उनका भी बहुत एंपदार है। नाचे फंड्स जमा करने की खातर। और उनके लिए कुछ और भी करना पड़े तो वो करूंगा। यह उनकी डेडिकेशन थी। फिर आप देख लिए सरदार अरब निश्टा देखिए। नवाब आप डाका देखिए। इनका जिकर कीजिए बना आपना मुहमद अली जोह और शौकत अली और इनके अबाद लियाकत अली खान जिनकी दो डिस्ट्रिक्स पे वहां प्रापर्टी थी जागीर थी इनकी छोड़के वहां से आगे यहां आके कलेम भी उसके बदले में दाखिल नहीं किया। कहने लगे जब तक हर महाजर सेटल नहीं हो जाता, मैं अपनी सेट्रिमेंट का सोच भी नहीं सकता। तो उन्होंने अपनी जिन्दगी में जो पीछे चोड़ी हुई प्रापर्टी थी उसका कलेम ही दाखिल नहीं किया। और जब उनकी वफात हुई शहीद हुए तो उनक कउपका भुभत का भुभत के मुनयान भी फटी ही, जराबी फटी ही, जुराबी मीफटी ही ही, तीनसौ अबतारीां नहीं तो लोग कितने मुखलिस है और उसका आजकी लिटर्श्क प्राप करें एंटाई मारी हुई होती है। यह ह्मने तो अपनी जोलियां बरी हैं अप से हम लोग नहीं गुजरे वे बनी बनाई मिल गी ना बागदोड तो की टॉप लीडर्शिप में सबसे में ग्यादा जो है काइद आजम ने खुद अलामा इकबाल तो वफात पाचुके थे 1934 में और उनकी स्ट्रगल के नतीजे में हमें पाकिस्तान पर गया और वो याद र पाकिस्तान न बना सकते कहीं हो जैनी काइद आजम की जो पर्सेनेरेड़ी का इंपक्ड था वोजे था कि अगर ये ना होते तो पाकिस्तान बन ही नहीं सकता का parce सब्सक्राइब और उनकी जिन्दगी उनकी वफात के फॉरण बाद जो मैक्सिमम वडेरे जिमिदार नवाब और मराव जब तब का था वो मुस्लिमी की किष्टी में सब्सक्राइब हो गया और देखिए कि अब्तदाई दोर की सारी जो आपकी कुवेत महाकमा थी उसमें सब यही लोग थे और जिन्होंने पाकिस्तान की मुखालफत की थी पाकिस्तान की मुखालफत क्या कहते हैं जी मनजल उने मिली जो शरीक सफर न थे तो उसके फवाइद इन्होंने हासल किये और पॉलिटेक्स पे भी यहावी हो गए यह हमारी एक बदकिसमती की अब्तदा थी प्रोसेस में तो सलसल नहीं रहा लेकर वो अब दूसरा उसके पहलू है उस वो एक बहस का और रुख हो जाता है कि जी ओमें उन्हें मुदाखलत की जूरत इसलिए हुई क्योंकि स्यासेदानों की करॉप्शन देखके उन्होंने ख्याल किया कि अब मजीद लूटने का मौ लातोवाग कैता है 1965 की बात की जया तो उस पर भी आपकी पार्टिस्टेशन नहीं जी उस हवाले से भी हम थोड़ा बात करें मैं आपको बताओं मुझे उन्नीसो बानवे में हज करने का मौका मिला तो मुझे मैं जब वहां गया तो मुझे यू मैसूस हता कि मैं लागे सा उसको मेरे दिल का हाल भी पता है मेरी नजरों का हाल भी पता है तो यहां मैं छुप के कहां जाओं तो सन 65 की जंग में दो चीजे मैंने एक्सपीरिंस की तीन एक तो जजबा कौम में भी फौज में भी कट मरने का और पाकिस्तान के तहफ्स का पहली शीज नंबर दो मेरा कुरान जीज की आया तो हमने पढ़ी थी कि अल्ला तारा ने फिलां मौके पर मुस्लमानों पर सकीनत तारी कर दी तो सकीनत का मुझे सही तर्जमा या मफूम समझ नहीं आता है लेकिन जब गोला बारी शुरू हुई हमारे जवान शहीद भी हुए फिर हमने हमले भी किये उनके हमले बरदाश्ट भी किये तो एक अजीब गोगरीब सी कैफियत होगी यू लगता था जैसे हम खाब में चल रहे हैं आलमे खाब में और ना को गम है ना परवा है ना फिकर है गोला फट रहा फटता रहे मुझे नहीं लगा नहीं लगा यह ती वो सकीनत मैंने का आपके उपर एक लापरवाही तारी होगी आपकी नीम खाबी की कैफियत है अब चल रहे हैं बंदों को मरते हुए देख रहे हैं शहीद हो रहे हैं अजा कट रहे हैं लेकर आपके ओपर कोई चीज असरन्दाद नहीं होती को गम है ना फिकर है ना मरने का खौफ है और ती अजए जातिए तजरबे की इन बातें कर रहा हुगं कोई मुझसे खस्लाफ भी कर सकता है तो वो कैफियत जो थी कि मैं बीच में बीच में अधर हूं तो लोग हाथ मिलाने के लिए जीप के साथ साथ बायते और हर बंदा हाथ तो ही मिला सकता था वो जीप को ऐसे हाथ थांक्यू बेरी मच्ट सर बहुत शुक्रिया आपके आने का ब्रेक लेते हैं ब्रेक के बाद हाजर होंगे आपको और भी महमानों से मिलवाएंगे और जशने अजादी की खुश्यां तो हम बनाई रहें मिलते हैं ब्रेक के बाद देखते रहिए जागल हॉद